नमस्कार विराट 24 न्यूज में आपको स्वागत है मैं हूँ आपके साथ ही ना खबर मत्य प्रदेश के रिवा जिली के मौगन छेतर से है जहां जन्पत पंचाय छेतर अंतरगत पन्नी गाउं में इन दिनों बिजली की समस्या से किसान परिशान चल रहे है सरकारे सिस्टम से निरास होकर इसके निदान को लेकर वहां के रहने वाले एक किसान ने गीत के माध्यम से अपनी समस्या को दूर कहने की मांग की है जिसके बाद किसान का गाया हुआगी सोसल मीडिया पर जम कर वाइरल हो रहा है वही किसान ने अपने दोराग गाए हुए गीत में पीम मोदी और सीम सिवराज का खूब जैगान भी किया है दरसल मौगन जनपत पंचैचेट के पन्निगाव में विगत कई दिनों से टांसफार्मर जला हुआ है जिसकी वज़ा से बिजली की आप पूर्ती नहीं हो पा रही है और बिजली की कारण किसानी चौपट होने की कागार पर है जिसके बाद उसकी चिंता प्रकट करने के लिए गाउं के रहने वाले एक किसान ने गीत के माध्यम से सरकार से नए टांसफार्मर लगानी की गुजारिश की है वहीं किसान ने गाए हुए गीत में पियम मोदी और सीम सिवराज का जैगान भी किया है और कहा है कि वर्तमान सरकार में चारों तरफ खुशाली का मोहौल है परंतु अधिकारी कर्मिचारी किसी भी काम को नहीं सुनते जिसके कारण गाओं के लोगों के लिए बिजली सप्लाई नहीं हो पा रही है बताया जा रहा है कि किसान रगुवन से प्रिशाद दुएदी अपने गीत गजलों के जरिये अक्सर ही लोगों की समस्याओं को प्रस्तुत करते हैं जिसकी सुनवाई भी होती है परंतु अब उनका खुद का गाओं बिजली सप्लाई ना होने के चलते परिशानी में है जिसके लिए उन्होंने नए टांसफार में लगानी की गुजारिश करते हुए गीत का गायन किया है जो अब सोसल मीडिया पर धूम मचाए हुए है की जय हो वे मवू गंज तहसीले अथाना पन्नी मेरा गाओं टांसफार मर जला खड़ा है पटवा टोला ठां दे कोई बदलाए आपकी जय हो वे अर दे कोई बदलाए आपकी जय हो वे जय मोदी तिव राज आपकी जय हो वे चले न बोर मिले नहीं पानी कैसे प्यास बुझाओं सूखे खेत किसानी चौपट कैसे फसल बचाओं चले न बोर मिले नहीं पानी कैसे प्यास बुझाओं सूखे खेत किसानी चौपट कैसे फसल बचाओं अर दे कोई प्यास बुझाए आपकी जैहोबे सुना है आपकी राज में कोई भूखा कभी नसोए सुना है आपकी राज में कोई भूखा कभी नसोए टांस फार मर जला खड़ा है अपना दुखडा रोए हां रखो हमारी लाज आपकी जैहोबे हे मोदी सिव राज आपकी जैहोबे कहें रगुबन से ये मांग पत्र है मांग करो स्विकार कहें रगुबंस ये मांग पत्र है मांग करो स्विकार आपकी जय होवे हे मोदी सिवराद